Welcome to the another vlog guys. और यहाँ पे मैं बना रही हूँ jwar की रोटियाँ। तो मैं आप लोगों को आज थोड़ा सा डिटेल में recipe बताने की कोशिश करूँगी। तो recipe तो नहीं बोलूँगी, लेकिन अभी कैसे बनाते हैं वो। और अच्छे से मैंने आटा गूंद दिया, फिर सूखे वाले आटे पे ये छोटी वाली रोटी मैंने डाल दी। और अभी इसको एक हाथ से घुमाएंगे और फिर बाद में थोड़ा थोड़ा करके दो हाथों से घुमानी है। तो मैं ही शूट करती हूँ, तो इसलिए अभी एक हाथ में मोबाइल पकड़ के मैंने शूट करा है, तो उतना डिटेल में तो नहीं आप लोगों को दिखा पाई, लेकिन आगे इन फ्यूचर में आप लोगों को वैसा दिखाने की कोशिश करूँगी। जब भी मेरे साथ मेरी भाभी या मम्मी होंगी तो उनको कैमरा पकड़ने के लिए बोलूँगी और फिर मैं शूट कर सकती हूँ। तो यहाँ पे मैंने रोटी डाल दी और पानी का हाथ दिया रोटी पे, तो पानी घुमाया रोटी पे और यहाँ पे अभी मैंने पलट भी दी। और फिर जब गीली होती है उस साइड से तो जल्दी नहीं पलटनी चाहिए, थोड़ा सा सूखने के बाद। और यहाँ पे फूल रही है रोटी, तो आप लोग देख सकते हो। डिटेल recipe के लिए और आप लोग मुझे कमेंट कर दो ताकि मुझे भी बनाने में इंटरेस्ट आए तो इसके लिए। और फिर मैंने फटाक से बना दी दूसरी वाली रोटी। तो मैं काफ़ी बड़ी बड़ी रोटियां बनाती हूँ, तो हमारे घर पे सात आठ लोग हैं तो जल्दी जल्दी खाना बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, मैं ये रोटी का ना दो लेयर अलग-अलग करके भी दिखाऊंगी आप लोगों को, ताकि आप लोगों को लगे कि अभी ये सच में फूल गई है। तो फिर यहाँ पे ये पहली वाली तो मैंने अच्छे से बना दी, अभी आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने इस साइड से रखी हुई है। और फिर दूसरी वाली भी जल्दी बनाऊंगी। तो ये पहली वाली रोटी की मैंने अभी लेयर निकाली है थोड़ी सी, तो आप लोग देख सकते हो कितने अलग-अलग दो लेयर अभी दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि पतली रोटियां है दोनों भी, और फिर दो रोटियां है ऐसा लग रहा है, लेकिन ये एक ही रोटी है जो कि मैंने लेयर अलग-अलग करे हुए हैं। और फिर इसके बाद मैं आप लोगों को दिखा दूं कि ये है लास्ट वाली रोटी, तो मैंने जल्दी जल्दी में बना दी और कितनी ज़्यादा फूल गई है, तो आप लोग देख सकते हो। तो डिटेल recipe के लिए मुझे आप लोग कमेंट ज़रूर करना। और यहाँ पे मैं आई हूँ मेरी रूम में और मैंने मेरा नाम भी लिख दिया, जो कि मैंने अंकशास्त्र के अनुसार चेंज किया हुआ है। तो मैं वही एडवांस कोर्स कर रही हूँ अंकशास्त्र का, तो मैं आगे आप लोगों को अपडेट दे दूँगी। और ये रहा बाहर का व्यू, तो धूप काफ़ी ज़्यादा है, तो अभी कूलर के बिना तो काम नहीं चलता। मेरी रूम में तो नहीं है ऊपर वाले, लेकिन नीचे वाली सारी रूम्स में हम लोगों ने लगवा दिए हैं। और अभी इसी के साथ ये vlog होता है यहीं पे ख़त्म। तो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।